दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, सर्द हवा से ठिठुरा बिहार, एक दर्जन से ज्यादा जिलों में पारा 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे। जी हां, हिमालयी क्षेत्रों से आ रही बर्फीली हवा पूरे बिहार में लोग ठिठुर रहे हैं। जनजीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त हो गया है। हालात यह है कि तेज पछुआ हवा के कारण दिन में भी लोग कांपते रहे हैं। रात के समय स्थिति और विकराल होती जाती है। सबसे ज्यादा परेशानी दिहाड़ी मजदूर करने वालों को हो रही है, क्योंकि आपको बता दें कि एक दर्जन से ज्यादा जिलों में पारा 10 डिग्री से नीचे चला गया है। बुधवार को नवादा में सात दशमलव छः, बांका में आठ, गया और नालंदा में आठ दशमलव दो, बेगूसराय में नौ दशमलव दो, खगड़िया में नौ दशमलव तीन, औरंगाबाद में नौ दशमलव पाँच, भागलपुर, अररिया, पूर्णिया और मुजफ्फरपुर में नौ दशमलव छः, पटना और सीतामढ़ी में पारा नौ दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस चला गया। भारतीय मौसम विभाग की माने तो अगले दो से तीन दिनों में ठंड तो कम होगी, लेकिन रात में ऐसे ही कड़ाके की ठंड ही पड़ेगी। अगली बड़ी खबर, बिहार होमगार्ड कांस्टेबल भर्ती पीटी परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी। जी हां, केंद्रीय चयन परिषद ने बिहार गृह रक्षा वाहिनी सेवा संवर्ग में सिपाही के पदों पर भर्ती के लिए होने वाली शारीरिक दक्षता परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। लिखित परीक्षा में सफल घोषित किए गए परीक्षार्थी C S B C dot Bihar dot N I C dot in पर जाकर अपने पीटी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। पीटी सात फरवरी से शुरू होंगे। जो उम्मीदवार एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं वे तीन से चार फरवरी को सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे तक सी एस बी सी से संपर्क कर सकते हैं। सी एस बी सी ने कोविड नाइन्टीन संबंधित सुरक्षा दिशा निर्देश भी जारी कर दिए हैं और उम्मीदवारों से परीक्षा के दिन उन सख्ती से उनका पालन करने को कहा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस भर्ती परीक्षा के जरिए होमगार्ड पुलिस कांस्टेबल के पाँच सौ इक्यावन पदों पर बहाली होगी। फाइनल मेरिट लिस्ट शारीरिक दक्षता परीक्षा में हासिल मार्क्स के आधार पर बनेगी। लिखित परीक्षा सिर्फ क्वालिफाइंग था। अगली बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले चार हजार तिरसठ नए कोरोना मरीज, पटना में मिले नौ सौ निन्यानवे केस। जी हाँ, पिछले 24 घंटे में बिहार में एक बार फिर से कोरोना संक्रमण में कमी आई है। बिहार में पिछले 24 घंटे में चार हजार तिरसठ कोरोना के नए मामले सामने आए हैं। वहीं पटना में नौ सौ निन्यानवे नए केसेज मिले हैं। वहीं बिहार में कोरोना के कुल एक्टिव केसेज अब तीस हजार चार सौ इक्यासी हो गई है। एक्टिव केसेज में भी कमी आई है। इससे पहले तैंतीस हजार आठ सौ तिरासी एक्टिव केसेज दर्ज की गई थी।
तो वहीं अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना के मामले में कमी, नए केस से करीब दोगुने हुए स्वस्थ। जी हाँ, बिहार में पिछले 24 घंटे में चार हजार तिरसठ नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। वहीं करीब दोगुने संक्रमित स्वस्थ हो गए हैं। पिछले 24 घंटे में राज्य में सात हजार चार सौ चौवन संक्रमित मरीज इलाज के बाद स्वस्थ हो गए हैं। राज्य में एक दिन पूर्व चार हजार पाँच सौ इक्यावन नए संक्रमित मिले थे। इस तरह पिछले 24 घंटे में संक्रमितों की संख्या में चार सौ अठासी संक्रमण के मामले कम हो गए हैं। इसके पूर्व राज्य में 8 जनवरी 2022 को पैंतालीस सौ छब्बीस और दूसरी लहर के दौरान वर्ष 2021 के 26 मई को 4022 नए संक्रमित की पहचान हुई थी। वहीं एक दिन पूर्व राज्य में वहीं एक दिन पूर्व राज्य में सैंतीस सौ छियासी संक्रमित मरीज इलाज के बाद स्वस्थ हो गए थे। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार राज्य के 9 जिलों में 100 से 200 के बीच नए संक्रमित की पहचान हुई है। वहीं विभाग के अनुसार राज्य के 25 जिलों में 100 से कम नए संक्रमित मिले हैं। इसमें अररिया, बक्सर, औरंगाबाद, अरवल, चंपारण, गया, गोपालगंज, जमुई, जहानाबाद, कैमूर, खगड़िया, किशनगंज, लखीसराय, मधुबनी, नवादा, रोहतास, सहरसा, शेखपुरा, शिवहर, सीतामढ़ी, सिवान, सुपौल और वैशाली शामिल है। अगली बड़ी खबर, नवीन नगर की तीसरी यूनिट तैयार, बिहार को मिलेगी पाँच सौ उनसठ मेगावाट बिजली। जी हां, औरंगाबाद के नवीन नगर बिजली घर की तीसरी यूनिट बनकर तैयार हो गई है। इस यूनिट के ग्रिड से जोड़ने का काम पूरा होते ही बिजली उत्पादन शुरू हो जाएगा। आगामी 26 जनवरी से इस यूनिट को लगातार बहत्तर घंटे ट्रायल शुरू करने का लक्ष्य है। इसके बाद व्यावसायिक उत्पादन होने लगेगा। 660 मेगावाट के इस यूनिट से बिहार को फरवरी तक पाँच सौ उनसठ मेगावाट बिजली मिलने लगेगी। आपको बता दें कि नवीन नगर बिजली घर में 660 मेगावाट के तीन यूनिट है। दो यूनिट पहले से ही चालू है और यहां से बिहार को 1000 मेगावाट से अधिक बिजली मिल रही है। वहीं तीसरी यूनिट के शुरू करने की योजना पर एनटीपीसी काम कर रही थी। अगली बड़ी खबर, बिहार के 17 लॉ कॉलेजों में एडमिशन की मंजूरी, हाईकोर्ट ने दी सत्र 2021-22 में दाखिले की अनुमति, जानिए किन किन कॉलेजों में होगा नामांकन। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने बीसीआई की अनुमति अनापत्ति प्रमाण पत्र के आलोक में सिर्फ शैक्षणिक सत्र 2021-22 के लिए राज्य के 17 लॉ कॉलेजों में दाखिले के लिए मंजूरी दी है। चीफ जस्टिस संजय करोल व जस्टिस एस कुमार के खंडपीठ ने कुणाल कौशल की जनहित याचिका पर बुधवार को सुनवाई की। हाईकोर्ट ने 23 मार्च 2021 के आदेश से बिहार के सभी 27 सरकारी व निजी लॉ कॉलेजों में नए दाखिले पर रोक लगा दी गई थी। इस आदेश में कोर्ट ने आंशिक संशोधन करते हुए इन 17 कॉलेजों में सशर्त दाखिले की मंजूरी दे दी है। हाईकोर्ट ने यह स्पष्ट किया है कि नया दाखिला सिर्फ 2021-22 के लिए होगा। अगले साल के सत्र के लिए बार काउंसिल से फिर से मंजूरी लेनी होगी।
बड़ी खबर, अब पाँच सौ सतासी रुपये में मिलेगा गैस सिलेंडर, लोगों को मिलेगी महंगाई से राहत। जी हाँ, महंगाई की मार झेल रहे बिहार समेत पूरे देश के लोगों को जल्द बहुत बड़ी राहत मिलने जा रही है। लोगों को अब मात्र पाँच सौ सतासी रुपये में एलपीजी गैस सिलेंडर मिलेगा, जिसकी तैयारी में केंद्र सरकार जुट गई है। इसको लेकर वित्त मंत्रालय को सरकार की ओर से प्रस्ताव भेजा गया है। अगर वहां से हरी झंडी मिल जाती है तो लोगों को सस्ते दाम पर सिलेंडर मिलने लगेंगे। अब आपको जल्द ही एलपीजी सिलेंडर बहुत कम कीमतों में मिल सकेगी। इसकी वजह यह कि सरकार फिर से एलपीजी सिलेंडर पर सब्सिडी बहाल करने का विचार कर रही है। बड़ी खबर, प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने केंद्र व राज्य सरकार से के स्कूल खोलने की मांग, कारण यह बताया। जी हां, private school and children welfare association की ओर से कल पूरे देश के सभी राज्य एवं बिहार के सभी अड़तीस जिलों के मुख्यालय में प्रेस वार्ता के माध्यम से मुख्यमंत्री से विद्यालय खोलने की मांग की गई है। उन्होंने बच्चों के भविष्य को लेकर चिंता जताई है एवं भारत के प्रधानमंत्री एवं विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्री से हिंदुस्तान के नैनीहालों की शिक्षा एवं भविष्य को सुरक्षित करने की गुहार लगाई है। उन्होंने कहा कि विद्यालयों को कोरोना वायरस के नाम पर बंद रखना अनुचित कदम है। उन्होंने कहा, इस बात का कोई सबूत नहीं है कि विद्यालयों को फिर से खोलने से कोरोना वायरस के मामलों में वृद्धि हुई है। अगली बड़ी खबर, कोरोना को लेकर क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक, अभी पाबंदियां हटाने को सरकार तैयार नहीं। जी हाँ, बिहार में कोरोना का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। दिन प्रतिदिन कोरोना केसेज में इजाफा हो रहा है। कोरोना की तीसरी लहर लगाम लगाने के लिए सरकार ने 21 जनवरी तक कई तरह की पाबंदियां लगाई है ताकि कोरोना के संक्रमण को रोका जा सके। कोरोना के बढ़ते मामले के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपनी समाज सुधार यात्रा और जनता दरबार को भी स्थगित कर दिया है। 21 जनवरी तक लगी पाबंदियां को लेकर क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक होने जा रही है। कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए उम्मीद की जा रही है कि इसमें ज़्यादा बदलाव फिलहाल नहीं किया जाएगा। स्कूलों का संचालन ऑनलाइन ही जारी रखा जाएगा। Shopping mall, cinema hall, gym, park आदि बंद रखने का फैसला भी जारी रह सकता है। हालांकि बैठक के बाद ही पता चलेगा कि सरकार की ओर से नई गाइडलाइन क्या जारी किया जाता है। अगली बड़ी खबर, किशोरों के टीकाकरण में तीसरे नंबर पर बिहार, मैट्रिक और इंटर परीक्षा के लिए टीका लगाना जरूरी। जी हाँ, बिहार में किशोरों का टीकाकरण प्राथमिकता के आधार पर किया जा रहा है। महज पंद्रह दिन में बिहार ने तिरासी दशमलव छियालीस लाख किशोरों के टीकाकरण के लक्ष्य के विरोध में अट्ठाईस लाख तिरानवे हजार दो सौ छत्तीस को कोविड रोधी टीके दे दिए हैं। राज्य स्वास्थ्य समिति के अपर कार्यपालक निदेशक अनिमेश पराशर के अनुसार अब तक करीब चौंतीस दशमलव सड़सठ प्रतिशत किशोरों को टीका दिया जा चुका है। वहीं आपको बता दें कि किशोरों के टीकाकरण में बिहार तीसरे नंबर पर आ गया है। इसके अलावा मैट्रिक और इंटर की परीक्षाओं को देखते हुए 26 जनवरी तक परीक्षा में शामिल होने वाले सभी किशोरों के टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया है।
बड़ी खबर, बिहार में प्री प्राइमरी स्कूल के तर्ज पर बदलेगा शहरी आंगनबाड़ी केंद्र, बच्चों की संख्या बढ़ाने के लिए चलेगा अभियान। जी हाँ, राज्य भर में एक लाख चौदह हजार आंगनबाड़ी केंद्र है, जहाँ राज्य और केंद्र सरकार की योजनाओं के तहत बच्चों व महिलाओं को लाभ पहुँचाया जाता है। लेकिन हाल की विभागीय समीक्षा में यह बात सामने आई है कि सारे आंगनबाड़ी केंद्र पर बच्चे घट रहे हैं। ऐसे में विभाग के अधिकारियों को आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में आंगनबाड़ी केंद्र के कार्य को देखने के लिए भेजा गया था। अब अधिकारियों ने अपनी रिपोर्ट विभाग को सौंपी है, जिसमें कहा गया है कि सारे आंगनबाड़ी केंद्र को प्ले स्कूल के तर्ज पर बेहतर करने की अब जरूरत है, ताकि केंद्र पर बच्चों की संख्या बढ़ सके। शहरी आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों की संख्या बढ़ाने के लिए राज्य में अभियान चलेगा। जिन केंद्रों पर बच्चे कम होंगे, उस केंद्र को पास के आंगनबाड़ी केंद्रों में शामिल किया जाएगा। बड़ी खबर, राज्यों की लापरवाही पर सुप्रीम कोर्ट नाराज, कोरोना से मौत पर मुआवजा न दिए जाने पर बिहार, आंध्र और केरल को फटकारा, कहा आप कानून से ऊपर नहीं। जी हाँ, कोरोना से मौत पर परिवार वालों को मुआवजा न देने और इसमें देरी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों से नाराजगी जाहिर की है। आंध्र प्रदेश और बिहार को सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई और कहा कि आप कानून से ऊपर नहीं है। इसके बाद अदालत ने बुधवार को ही दोनों राज्यों के प्रतिनिधियों को कोर्ट में पेश होने को कहा गया था। पिछले साल अक्टूबर में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि कोई भी राज्य मुआवजे के लिए इनकार नहीं कर सकता है। साथ ही आदेश दिया था कि एप्लीकेशन दाखिल किए जाने के तीस दिन के भीतर पैसा दे दिया जाना चाहिए। अगली बड़ी खबर, मुकेश सहनी ने दी गठबंधन तोड़ने की धमकी, बोले बोचहां में लड़ने का ऐलान करके तो दिखाए भाजपा। जी हाँ, बिहार सरकार के मंत्री और विकासशील इंसान पार्टी के अध्यक्ष मुकेश सहनी के तेवर नरम नहीं हो रहे हैं। वे भाजपा पर लगातार हमले कर रहे हैं। एक बार फिर उन्होंने भाजपा को चेतावनी दी है। उन्होंने दो टोक कहा है कि बोचहां सीट पर भाजपा का शीर्ष नेतृत्व उम्मीदवार की घोषणा करके तो दिखाए, हम गठबंधन तोड़ देंगे। इस दौरान उन्होंने भाजपा को एक तरफ से चुनौती दे डाली है। साथ ही मुजफ्फरपुर के भाजपा सांसद अजय निषाद को लेकर उन्होंने कहा कि उनकी हैसियत ही क्या है। सहनी ने यूपी विधानसभा चुनाव में पूरी क्षमता से लड़ने की बात कही। वे एक चैनल से बात कर रहे थे, तभी ये बातें उन्होंने कही है। अगली बड़ी खबर, भारत के स्टार टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा ने किया संन्यास का ऐलान, 2022 उनका आखिरी सीजन होगा। जी हां, भारत के स्टार महिला टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा ने संन्यास का ऐलान कर दिया है। वह इस सीजन के बाद टेनिस को अलविदा कह देगी। सानिया ने ऑस्ट्रेलिया ओपन में हार के बाद यह जानकारी दी है।
और हम की बड़ी खबर आज से करें उत्तर प्रदेश पुलिस में 2430 हेड ऑपरेटर, असिस्टेंट ऑपरेटर और वर्कशॉप स्टाफ भर्ती के लिए आवेदन। जी हां, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती की तैयारी में जुटे उम्मीदवारों के लिए काम की खबर है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं पनौती बोर्ड ने राज्य पुलिस विभाग में हेड ऑपरेटर, असिस्टेंट ऑपरेटर और वर्कशॉप स्टाफ के कुल चौबीस पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया आज यानी 20 जनवरी 2022 को शुरू होने जा रही है। आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार बोर्ड के आधिकारिक website U P P B P B dot government dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। साथ ही आप यहां ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन डाउनलोड करके सारी जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि 21 जनवरी के बाद बिहार में पाबंदियां हटानी चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।